जय हिंद साथियों, स्वागत आप सभी का। देखिएगा आज हम दसवां भाग यहाँ पे करने जा रहे हैं। तो नौ वीडियो हमने पहले कर लिए हैं, काफ़ी सारे पेपर हमने वहाँ पे किए हैं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ पर जाकर वो वीडियोस देख सकते हैं। इसके अंदर हम पहले उद्योग प्रसार अधिकारी के जो एग्जाम हुआ था बाईस सात दो हज़ार अठारह को, उसके पचास परसेंट देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। देखिए इसके अंदर जो पहला प्रश्न है वो हम शुरू करेंगे। देखिए यहाँ से, राजस्थान में किस प्रदेश का अजरक प्रिंट प्रसिद्ध है? ठीक है, तो देखिएगा अजरक प्रिंट आप सभी को पता है बाड़मेर का प्रसिद्ध है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए निम्न में से क्या राजस्थान की हरित क्रांति से संबंधित नहीं है? नहीं है पूछा है, तो देखिएगा यहाँ पे क्या है, कीटनाशकों का उपयोग घटना, घटा नहीं है, ये उपयोग जो है वो बढ़ा है, तो ये इससे संबंधित नहीं है। चलिए आगे देखते हैं। अब अगर हम बात करें, अगला जो प्रश्न है हमारा वो है यहाँ पे रूडा के बारे में। रूडा के बारे में क्या सत्य नहीं है पूछा है, तो देखिएगा इसकी अगर हम बात करें तो स्थापना नवंबर उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी। तीन इसके उपक्षेत्र हैं और ये जो है ब्लू पॉटरी, कोटाडोरिया, सांगानेर व बगरू हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग जैसी शिल्प कलाओं के लिए बौद्धिक संपदा अधिकारियों के अंतर्गत भौगोलिक संकेत पंजीकरण प्राप्त कर लिया है। तो देखिए इसका जो सही आंसर ये होगा, ये इसमें संबंधित नहीं है। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला जो प्रश्न है वो हमारा है, लघु उद्योगों की सहायता के लिए राजस्थान लघु उद्योग कॉरपोरेशन राजसिको की स्थापना कब हुई थी? तो राजसिको की स्थापना आपको बताना है कब हुई थी, तो इसकी स्थापना 1961 में हुई थी। आगे देखते हैं। देखिएगा राजस्थान में काश्तकारी अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ था? तो देखिए राजस्थान में काश्तकारी अधिनियम जो उन्नीस सौ पचपन में लागू हुआ था। देखिए आगे हम देखते हैं, राजस्थान में निम्न में से किस स्रोत से सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? तो ये राजस्थान के अंदर है अगर हम बात करें तो ये देखिए 2018 के हिसाब से आंसर दिया हुआ है, जो बोर्ड की ऑफिशियल साइट है वही आंसर मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये इसका सही आंसर होगा तापीय। चलिए आगे देखते हैं। देखिए 1890 के दौर में बिजोलिया के जागीरदार कौन थे? बिजोलिया के जागीरदार कौन थे? तो वहाँ पे बिजोलिया के जागीरदार 1890 की बात करें तो उस समय परमार थे। चलिए आगे देखते हैं, गिरी सुमेल का युद्ध कब लड़ा गया था? तो वो आपको बताना है, गिरी सुमेल का युद्ध 1544 में लड़ा गया था। आगे देखिए अठारह सौ तिरासी में किस शहर में परोपकारिणी सभा की स्थापना हुई थी? तो परोपकारिणी सभा की स्थापना कहाँ पे हुई थी? उदयपुर में हुई थी।
देखिए जो प्रश्न रिपीट होने वाला है मैं वही प्रश्न आपको ज़्यादातर बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखिएगा, निम्न में से कौन से वंश की उत्पत्ति अग्निकुंड से नहीं हुई है? तो अग्निकुंड से नहीं हुई है वो बताना है, तो वो है सिसोदिया। गागरोन का किला किस जिले में स्थित है? तो आपको जिले का नाम बताना है, ये आप सभी को पता होगा, झालावाड़ में स्थित है। चलिए आगे देखते हैं। चौतारा कमायचा कौन से लोकवाद्य परंपरा से जुड़े हुए हैं? तो देखिएगा, यानी ये कौन से वाद्य हैं ये आपको बताना है। तो यहाँ पे आप सभी को पता होगा चौतारा आ गया, यानी कि ये तत्व वाद्य यंत्र है, यानी तार वाले वाद्य यंत्र है। चलिए आगे देखते हैं। देखिए कौन सा स्थान 1920 में किसान आंदोलनों के दौरान शेखावाटी के पंचपाणे ठिकानों में नहीं है, यानी पंचपाणे ठिकानों में कौन सा स्थान नहीं आता है? तो देखिएगा डूंडलोद आता है, मलसीसर आता है, मंडावा आता है, तो इसके अंदर श्री माधोपुर जो है वो पंचपाणों में नहीं आता है। चलिए आगे देखते हैं। मेवाड़, डूंगरपुर, सिरोही, बांसवाड़ा में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व निम्न में से किसने किया था? नेतृत्व किसने किया था स्वदेशी आंदोलन का, तो वो आपको बताना है। तो देखिए इस क्षेत्र में स्वामी गोविंद गिरी ने इनका नेतृत्व किया था। किस इतिहासकार ने राजपूतों को शक अथवा सिथियन जाति का वंशज माना है? तो उस इतिहासकार का नाम आपको बताना है। तो देखिएगा वो है जेम्स टोड। पंडित नैनू राम शर्मा किस रियासत के प्रजामंडल से संबंधित थे? तो ये तो सिंपल सा प्रश्न आप सभी को पता होना। तो नैनू राम शर्मा कोटा रियासत से संबंधित थे, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। कौन सा स्थान पत्थरमार होली के लिए प्रसिद्ध है? तो कौन सा स्थान पत्थरमार होली के लिए प्रसिद्ध है? देखिएगा यहाँ पे इस प्रश्न में मुझे डाउट है, लेकिन फिर भी मैं आपको यहाँ पे जो ऑप्शन के हिसाब से दिया है वही मैं बता रहा हूँ। तो देखिए जो ऑफिशियल साइट है उस पर बाड़मेर को माना गया है, ठीक है। बाकी आप एक बार चेक जरूर कर लेना, मैं इसके अंदर अपनी तरफ से कोई चेंज नहीं करूँगा। आगे देखिए, राजस्थान के किस संत द्वारा सत्यभामा जी नु रूसण की रचना की गई थी? तो देखिएगा किसके द्वारा रचना की गई थी? मीराबाई के द्वारा। निम्न में से राजस्थान के किस स्थल से मर्द भांडों के लाल धरातल पर काले रंगों की सुंदर ज्यामितीय डिजाइनों से सजाया गया है? तो देखिएगा ये कहाँ पर प्राप्त हुए हैं? तो ये प्राप्त हुए हैं कालीबंगा में। देखिए अगला प्रश्न है, ऋषभदेव जी के मंदिर राजस्थान के किस स्थान में स्थित है? तो आपको सही आंसर बताना है। तो ये आप सभी को पता होगा, धुलेव में स्थित है। 1948 में किस राज्य के शासक को मत्स्य संघ का राज प्रमुख बनाया गया था? देखिए इस तरह के प्रश्न में काफी बार कंफ्यूजन होता है। तो देखिएगा इसका सही आंसर होगा धौलपुर के शासक को बनाया गया था।
अंग्रेजों से संधि करने वाला राजस्थान का प्रथम राज्य कौन सा था? तो देखिएगा अंग्रेजों से संधि करने वाला राजस्थान का प्रथम राज्य, यहाँ पे ऑप्शन के हिसाब से अगर हम बात करें तो भरतपुर दे रखा है, ठीक है। इसका सही आंसर ऑफिशियल साइट पर भरतपुर दे रखा है। घुड़ला नामक नृत्य शैली का संबंध निम्न में से किस राजस्थान के किस शहर से है? तो ये देखिए घुड़ला नृत्य शैली तो आप सभी को पता होगा ये है जोधपुर से। चलिए आगे देखते हैं। रानी लक्ष्मी कुमारी चुंडावत को पद्मश्री उनमें से किस क्षेत्र में योगदान के लिए दिया गया था? तो देखिएगा उनको दिया गया था साहित्यिक क्षेत्र में। चलिए आगे देखते हैं। किस समाचार पत्र का प्रकाशन विजय सिंह पथिक द्वारा किया गया था? तो इसके अंदर यहाँ पे इस प्रश्न को डिलीट किया हुआ है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। दयालदास री ख्यात राजस्थान के किस राज्य का इतिहास संकलित है? दयालदास री ख्यात में किस राज्य का इतिहास है? तो आप सभी को पता होगा बीकानेर का इतिहास इसके अंदर आपको मिलेगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला जो प्रश्न है, मरु विकास कार्यक्रम के अंतर्गत नहीं आता है, तो कौन सा नहीं आता है? तो देखिएगा समन्वित ग्रामीण विकास कार्यक्रम इसके अंतर्गत नहीं आता है। अब देखिए अगला जो प्रश्न है, गुजरात सॉरी राजस्थान में से गुजरने वाले सबसे छोटा एनएच कौन सा है? सबसे छोटा एनएच कौन सा है? तो यह है इकहत्तर बी। क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? राजस्थान की बात हो रही है तो राजस्थान का क्षेत्रफल आप सभी को पता है दस पॉइंट चार पाँच प्रतिशत है। चुलिया जलप्रपात किस नदी पर बनाया गया है? चुलिया जलप्रपात चंबल नदी पर बनाया गया है। देखिए राजस्थान का कौन सा भौतिक प्रदेश खाद्यान्न का कटोरा भी कहा जाता है? ये आप सभी को पता होगा, पूर्वी मैदानी प्रदेश खाद्यान्न का कटोरा कहा जाता है। आगे देखिए, राजस्थान राज्य की भारत के कुल पशुधन में कितने प्रतिशत भागीदारी है? तो देखिएगा उस समय यानी 2018 की बात हो रही है, अभी प्रश्न आपको 2022 के हिसाब से पूछा जाएगा, इसके अंदर परसेंटेज में चेंज हो सकता है ग्यारह पॉइंट सत्ताईस। पाकिस्तान का एक जिला राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित नहीं है पूछा है, तो वो आपको बताना है। तो इसके अंदर इस प्रश्न को डिलीट किया गया था, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं। मालवा पठार किसका विस्तार है? तो इस प्रश्न को भी यहाँ पे डिलीट किया गया था, ठीक है। दुर्गापुर केसर एक प्रसिद्ध किस्म है, तो ये जो किस्म है वो किसकी है ये आपको बताना है। तो ये किस्म तरबूज की है, ठीक है।
देखिए अगला जो प्रश्न है, राजस्थान में वर्तमान में कितने वन्य जीव अभ्यारण्य है? 2018 की बात हो रही है, अभी इसके अंदर चेंज हुआ हो सकता है, आप करंट जरूर देखिएगा। देखिए 25 वन्य जीव अभ्यारण्य 2018 तक थे। अभी आगे हम बात करें, राजस्थान में मृदा अपरदन से संबंधित नहीं है पूछा है, तो देखिएगा राजस्थान में मृदा अपरदन से संबंधित क्या नहीं है? हिमानी क्रिया, क्योंकि बर्फ राजस्थान के अंदर नहीं है। राजस्थान में किस प्रकार के प्रशासनिक वन क्षेत्र सर्वाधिक पाए जाते हैं? तो सर्वाधिक क्षेत्र वन क्षेत्र कौन सा है? तो इसके अंदर देखिएगा जो राजस्थान में सबसे ज़्यादा प्रोटेक्टेड है, ठीक है, आरपी। चलिए आगे देखते हैं, अरावली प्रदेश में राज्य के कुल कितने जिले सम्मिलित किए गए हैं? तो अरावली की बात हो रही है, देखिएगा बारह जिले कहाँ पे हैं? बारह जिले इसका सही आंसर होगा, ठीक है। ऑप्शन के हिसाब से जो ऑफिशियल साइट पर है वही मैंने आपको बताया है। अरावली प्रदेश में बारह जिले सम्मिलित किए गए हैं। शेर चोटी की ऊंचाई कितनी है? तो देखिएगा ऊंचाई कितनी है ये आपको सिलेक्ट करना है, तो इसकी ऊंचाई पंद्रह सौ सतानवे मीटर है, ऑप्शन सी सही होगा। ईसरदा सिंचाई परियोजना स्थित है, तो ईसरदा सिंचाई परियोजना कहाँ पर है? सवाई माधोपुर में। राजस्थान में खालिस्तान जिले में सबसे अधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है, तो सबसे ज़्यादा दैनिक तापांतर जैसलमेर में है। देखिए अगला जो प्रश्न है, गुरु शिखर पर्वत चोटी अरावली के किस प्रदेश का भाग है? यानी कि उत्तरी, दक्षिणी या फिर मध्य, ठीक है, तो कौन सा है? तो ये दक्षिणी प्रदेश का भाग है। छप्पन का मैदान किस एक नदी से है? इसका जो संबंध है छप्पन के मैदान का वो कौन सी नदी से है, उस नदी का नाम आपको बताना है। तो देखिएगा वो है माही नदी, यानी प्रतापगढ़ में। निम्न में से किस जिले को राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा प्राप्त होती है? किस जिले को सर्वाधिक वार्षिक वर्षा प्राप्त होती है? तो यहाँ पे जिला पूछा है, तो देखिएगा आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है झालावाड़ के नज़दीक, तो ठीक है, तो ये हो गया प्रतापगढ़। राजस्थान में कौन सा जिला चीनी मिल संयंत्र के कारण वायु प्रदूषण की समस्या से जूझ रहा है? तो देखिएगा ये था गंगानगर, जिस कारण से इसका जो स्थान है वो बदला गया है चीनी मिल का। जो प्रश्न है, मनरेगा कार्यक्रम के क्रियान्वयन किसके द्वारा किया जाता है? तो ये है ग्राम पंचायत के द्वारा किया जाता है। राजस्थान राज्य महिला आयोग क्या है? तो देखिएगा अब किस तरह का निकाय है ये आपको बताना है, तो ये सांविधिक निकाय है। आगे देखिए, अनुच्छेद 155 के तहत राज्य राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? तो राज्यपाल की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है। राजस्थान हाईकोर्ट में सबसे लंबे समय तक सेवा करने वाला प्रथम न्यायाधीश कौन था? तो देखिएगा सबसे लंबे समय तक पूछा जाए तो कैलाशनाथ वांचू।
भारत सॉरी राजस्थान के प्रथम लोकायुक्त किसे नियुक्त किया गया था? तो ये कौन था? दुआ, I D दुआ को प्रथम लोकायुक्त नियुक्त किया गया था राजस्थान में। राजस्थान में प्रशासनिक दृष्टि से निम्न में से सबसे छोटी इकाई कौन सी है? तो सबसे छोटी इकाई पूछा है तो देखिएगा यहाँ पे क्या है, तहसील है। देखिए ऑप्शन में जो ऑफिशियल साइट पर यही आंसर यहाँ पे माना गया है। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति के लिए गठित समिति का अध्यक्ष कौन होता है? तो देखिएगा इसके जो अध्यक्ष होते हैं वो होते हैं मुख्यमंत्री। अगला जो प्रश्न है वो है नगर निगम की सभा की अध्यक्षता कौन करता है? तो देखिएगा नगर निगम की सभा की अध्यक्षता मेयर करते हैं। चलिए आगे का जो पेपर है वो हम देख लेते हैं। अगला जो पेपर है आपका वो है एलडीसी एग्जाम 2018, 12 अगस्त 2018 को हुआ था। देखिएगा आपको जो pdf है वो टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इसके हम 30 प्रश्न यहाँ पे करेंगे। देखिएगा अगर हम यहाँ पे बात करें जो पहला प्रश्न आपका, राजस्थान के किस जिले में इंद्रप्रस्थ औद्योगिक क्षेत्र स्थित है? तो ये जगह आपको बतानी है किस जिले में है। तो देखिएगा ये कोटा में स्थित है। राजस्थान देश में खालिस्तान का एकमात्र उत्पादक है। तो देखिएगा यहाँ पे वोल्स्टेनाइट आ गया, तो यानी इसके अंदर सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है राजस्थान में, तो यही इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं। अगला जो प्रश्न है हमारा वो है किस जल विद्युत परियोजना में राजस्थान सरकार ने पड़ोसी राज्यों के साथ सहभागिता की है? तो देखिएगा इसके अंदर भाखड़ा, चंबल, व्यास तीनों सही होंगे, तो सभी विकल्प सही हैं। आगे अगर हम बात करें राजस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम लिमिटेड का मुख्य कार्य क्या है? तो देखिएगा इसका जो मुख्य कार्य है ये भी है और ये भी है, ठीक है, यानी शक्ति परियोजनाओं का विकास करना और बिजली घरों का क्रियान्वयन और संधारण करना, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। चलिए आगे देख लेते हैं। अगला जो हमारा प्रश्न है, राजस्थान का कौन सा शासक राजवंश यादव राजवंश से संबंधित है? तो देखिएगा इसमें से कौन सा राजवंश यादव राजवंश से संबंधित है? तो देखिए भाटी, जो कि जैसलमेर के थे। अजमेर शहर का संस्थापक कौन था? अजमेर शहर का संस्थापक कौन था? तो ये आप सभी को पता होगा, अजय राज। कर्नल जेम्स टॉड ने किस युद्ध को मेवाड़ के इतिहास का मैराथन कहा था? तो देखिएगा मैराथन कहा था दिवेर के युद्ध को। चलिए आगे देख लेते हैं। किस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन को भारत में चर्चित बनाया था? देखिए बिजोलिया किसान आंदोलन में सबसे ज्यादा किस समाचार पत्र ने हिस्सा लिया था? तो वो था प्रताप। ठीक है, प्रताप ने इस, इससे संबंधित बहुत सारी खबरें छापी थी। चलिए भारत छोड़ो आंदोलन में संचालन हेतु आजाद मोर्चा का गठन कहाँ हुआ था? तो ये देखिए आजाद मोर्चा का गठन जयपुर रियासत में हुआ था।
देखिए, राजस्थान के रियासतों के एकीकरण के समय जोधपुर राज्य का महाराजा कौन था? तो उस समय जोधपुर में हनुवंत सिंह थे, हनुवंत सिंह थे। चलिए आगे देखते हैं, किस बोली पर मराठी भाषा का प्रभाव पड़ा है? राजस्थान की किस बोली पर मराठी का प्रभाव पड़ा है? तो वो है मालवी। आगे देखिए, अगर हम देखें सुमेलित करना है तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो नेजा भील जनजाति द्वारा किया जाता है, तेरह ताली कामड़ द्वारा, वालर गरासिया द्वारा और इडोनी कालबेलिया द्वारा किया जाता है। यानी अगर हम बात करें एक दो चार तीन, एक दो और चार तीन, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। आगे देखिएगा, निम्बारक संप्रदाय की मुख्य पीठ कहाँ पर है? मुख्य पीठ आपको बतानी है तो ये सभी को पता होगा, सलेमाबाद में है। जेला, जमेला, पीपल पत्रा, अंगोटिया किस अंग के आभूषण है? तो ये कान के आभूषण है। जयपुर का परंपरागत शिल्प है तो कौन सा है? आप सभी को पता होना चाहिए, ब्लू पोट्री है। राजस्थान पंचायती राज अधिनियम 1953 उन्नीस सौ तिरपन किस वर्ष संशोधित किया गया था? इस अधिनियम को संशोधित कब किया गया था? तो ये उन्नीस सौ चौरानवे में संशोधित किया गया था। चलिए आगे देख लेते हैं। ये सत्रह अठारह का है, उस टाइम का करंट का प्रश्न है। देखिए फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, पैंतीस पॉइंट तीस लाख टन दालों का उत्पादन हुआ था। अब आगे देखिए, उमेद मिल्स की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये उन्नीस सौ उनचालीस में की गई थी। इस तरह के प्रश्न आपको याद रखने हैं। अब देखिए, समन्वित जल संग्रहण प्रबंधन कार्यक्रम का नाम परिवर्तित करके क्या कर दिया गया है, यानी उसका नाम चेंज कर दिया गया है। अब उसका नाम क्या है? प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। तो देखिए, सूखा समन्वित कार्यक्रम कब प्रारंभ किया गया था? राजस्थान में कब प्रारंभ किया गया था? उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर के अंदर किया गया था। इसको शॉर्ट फॉर्म में डी पी ए पी भी लिखते हैं, ठीक है, सीधा डी पी ए पी भी हो सकता है। अब आगे देखिए, अगला जो प्रश्न है वो है मरुस्थल विकास कार्यक्रम में केंद्र और राज्यों के बीच का वित्तीय अंश अनुपात क्या है? तो इस प्रश्न को डिलीट किया हुआ है। चलिए देखिए, अगला जो प्रश्न है, राजस्थान के कौन से जिले का प्रतीक मोर है? तो मोर किस जिले का प्रतीक है? भीलवाड़ा का। देखिए, मुकुंदरा हिल्स नेशनल पार्क को राज्य राजस्थान सरकार ने तीसरा राष्ट्रीय उद्यान कब घोषित किया था? तो ये आपको तिथि बतानी है, यानी किस दिनांक को घोषित किया गया था? 9 जनवरी 2012 को राष्ट्रीय उद्यान, तीसरा राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया था। अब अगला प्रश्न है, कत्था किस वृक्ष से निकलता है? तो देखिए, खेर से निकलता है। अगला प्रश्न है, राजस्थान में 2011 की जनगणना के अनुसार कौन सी जनजाति जनसंख्या के आधार पर द्वितीय स्थान पर है? तो यह है भील, भील जनजाति द्वितीय स्थान पर है।
अगला प्रश्न अगर हम देखें, पशु उत्पादों में कौन सा एक राजस्थान का मुख्य पशु उत्पाद है? तो ये देखिएगा दूध एक मुख्य उत्पाद के अंतर्गत आता है। राजस्थान में प्रतिवर्ष 12 सितंबर को किस स्थान पर वृक्ष महोत्सव मनाया जाता है? तो देखिएगा राजस्थान में खेजड़ी ग्राम जोधपुर में वृक्ष महोत्सव मनाया जाता है। देखिए राजस्थान के दक्षिण भाग में 250 से 450 मीटर की ऊंचाई पर सर्वाधिक संख्या में पाए जाने वाले वृक्ष कौन से हैं? तो देखिएगा इस ऊंचाई पर दक्षिण भाग में सांगवान के वन पाए जाते हैं। अगला जो प्रश्न है, थार मरुस्थल में दवसदती नदी की घाटी में किस प्रकार के बालू के स्तूप चिन्हित किए गए हैं? तो देखिएगा इस प्रश्न को डिलीट किया हुआ है, ठीक है। तो देखिए हमने यहाँ पे तीस प्रश्न कर लिए हैं। अब हम अगला पेपर देखेंगे। देखिए अगला जो पेपर है वो है उद्योग निरीक्षक का, चौबीस छः दो हज़ार अठारह को हुआ था। इसके हम चालीस प्रश्न यहाँ पर देखेंगे। आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा, वहाँ पर आपको इन वीडियोस की लिंक मिल जाएगी, ठीक है। तो देखिएगा पहला प्रश्न आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा। इसके अंदर अगर हम बात करें सबसे पहले खोदरीबा क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है? तो देखिए खोदरीबा क्षेत्र तांबे की खानों के लिए प्रसिद्ध है। दूसरा प्रश्न है, नाथरा की पाल किस धात्विक खनिज के भंडार हैं? नाथरा के पाल में किस धात्विक खनिज के भंडार है? तो ये देखिए लोहा। एक कौन सी एक प्रजाति भेड़ की नहीं है, यानी भेड़ की प्रजाति नहीं है वो हमें बताना है। तो इसके अंदर नाचना जो कि ऊंट की एक प्रजाति है। सही परियोजना में किस बांध का संबंध किस बांध से है? तो देखिए सही परियोजना का संबंध जवाई बांध से है। अब देखिए निम्न में से कौन सा एक मरुस्थलीकरण का कारण नहीं पूछा है, तो नहीं हमें निकालना है। तो अम्लीय भूमि का प्रयोग करना एक मरुस्थलीकरण का कारण नहीं है। राजस्थान में बी एस एच डब्ल्यू प्रकार की जलवायु कहाँ पर दर्शाई गई है? तो देखिएगा अरावली का कौन सा भाग है जहाँ पे बी एस एच डब्ल्यू आती है? तो ये अरावली का पश्चिमी भाग में बी एस एच डब्ल्यू आती है। रोतू राजस्थान के खालिस्तान जिले का आरक्षित वन्य क्षेत्र है, तो रोतू कहाँ पे है? नागौर में। अगला प्रश्न है, अगुचा गुलाबपुरा खनन किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है? ठीक है, तो उसका हमें, उसको हमें सिलेक्ट करना है, तो वो है जेड एन और पी बी के लिए। देखिए अगला जो प्रश्न है, नोहर नहर परियोजना को किस स्रोत से जल मिलता है? यानी नोहर फीडर को किस परियोजना से जल मिलता है ये आपको बताना है। तो ये रावी और व्यास यहाँ पे दे रखा है, ठीक है, रावी और व्यास परियोजना से मिलता है।
देखिए अगला जो प्रश्न है वो यहाँ पे है, राजस्थान में पानी लेखा परीक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो देखिएगा इसका मुख्य उद्देश्य है जल संबंध संरचनाओं की प्रभावोत्पादकता, रखरखाव और सुरक्षा। अगला प्रश्न देखिए, कौन सा पठार माउंट आबू पर्वत स्थल से आठ किलोमीटर दूर गुरु शिखर की चोटी के नीचे स्थित है? तो यह है उड़िया का पठार। देखिए अगला प्रश्न है, राजस्थान में पश्चिमी विक्षोभ चक्रवातों को खालिस्तान कहते हैं, क्या कहते हैं ये आपको बताना है। तो देखिए इन्हें मावठ कहते हैं। राजस्थान का कल्प वृक्ष किसे माना गया है? तो ये कल्प वृक्ष खेजड़ी को माना गया है। कौन सा राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है? तो देखिए सबसे छोटा पूछा है तो यह है केवलादेव सबसे छोटा, जो कि भरतपुर में है। राज्य की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना सबसे बड़ी परियोजना है। सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है? तो देखिए सबसे बड़ी जो परियोजना है वो है भाखड़ा नांगल परियोजना। देखिए अगला जो प्रश्न है, कान्हड़दे प्रबंध का लेखक कौन है? ये आप सभी को पता है, पद्मनाभ। देखिए अगला जो प्रश्न है, वीर विनोद के अनुसार हल्दीघाटी युद्ध में मुगल सेना की संख्या कितनी थी? तो उनकी जो संख्या है वो थी अस्सी हजार। इस तरह के प्रश्न ज़्यादातर रिपीट होते हैं। पिछवाई पेंटिंग का संबंध निम्न में से किस से है? तो देखिएगा आप सभी को पता है इसका जो संबंध है वो नाथद्वारा से है। राजस्थानी लोकगीतों में गाए जाने वाले नेतल का भरतार किस लोक देवता के संदर्भ में है? तो देखिए यह है रामदेव जी। विमला लूणा वसंती मंदिर निम्न में से किस स्थान पर बनाए गए थे? तो देखिएगा इस प्रश्न को यहाँ पे डिलीट किया गया है। अगला जो प्रश्न है वो देखिएगा, अंजुमन खादिम उल इस्लाम की स्थापना किस रियासत में हुई थी? उस रियासत का नाम आपको बताना है, तो रियासत थी अलवर। अतारकिन का दरवाज़ा राजस्थान में निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो देखिएगा अतारकिन का दरवाज़ा नागौर में स्थित है। रावण हत्ता किस से बनाया जाता है? तो देखिएगा रावण हत्ता आप सभी को पता है नारियल से बनाया जाता है। अगला जो प्रश्न है, कुदरत सिंह है राजस्थान के किस हस्तकला में योगदान के लिए पद्मश्री पुरस्कार दिया गया था कुदरत सिंह को? तो देखिएगा इसका सही आंसर होगा मीनाकारी के लिए इन्हें पद्मश्री मिला हुआ है।
अगला जो प्रश्न है वो है राजस्थान के किस लोक देवता के माता पिता का नाम हंसा देवी और लोहट जी था? तो देखिए धन सॉरी जाम्भो जी के माता पिता का नाम था। अगला जो प्रश्न है, अठारह सौ तिरासी में गोविंद गिरी ने मेवाड़, डूंगरपुर, गुजरात, मालवा के भील और गिरासिया जनजाति के लोगों को संगठित करने के लिए किस सभा की स्थापना की थी? यानी गोविंद गिरी ने किस सभा की स्थापना की थी उसका नाम आपको बताना है। तो वो थी संप सभा। वंश भास्कर के किस प्रसिद्ध लेखक द्वारा, वंश भास्कर को किस प्रसिद्ध लेखक द्वारा लिखा गया है? तो इस प्रश्न को यहाँ पे डिलीट किया हुआ है। अगला जो प्रश्न है, कौन सा आर्य समाजी विचारधारा का संपोषक नहीं था? तो इसमें से देखिए राजपुताना गजट। दीपदान परंपरा का संबंध किस पवित्र शहर से है? तो देखिए दीपदान परंपरा का संबंध पुष्कर शहर से है। भारत की आज़ादी के समय राजपुताना की देसी रियासतों की संख्या कितनी थी? ये तो सिंपल सा प्रश्न है, उन्नीस थी। अगला जो प्रश्न है, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से पहले राजस्थान राज्य का अध्यक्ष क्या कहलाता था? तो राजस्थान राज्य का जो अध्यक्ष है वो क्या कहलाता था? राजप्रमुख कहलाता था। राजस्थान राज्य के किस मुख्यमंत्री द्वारा कार्यकाल सबसे कम अवधि तक रहा था? देखिए सबसे कम हरिलाल देवपुरा का रहा था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। राजस्थान लोक सेवा आयोग के सदस्यों का कार्यकाल कितना होता है? अब देखिए इनका कार्यकाल छः वर्ष होता है, लेकिन छः वर्ष या बासठ वर्ष की आयु दोनों में से जो भी समाप्त हो उसके हिसाब से इनका जो कार्यकाल है वो निर्धारित किया जाता है। अगला प्रश्न है, मानगढ़ धाम राजस्थान का जलियांवाला बाग नाम से प्रसिद्ध है, जो कहाँ पर स्थित है? तो ये बांसवाड़ा में स्थित है। राजस्थान राज्य निर्वाचन आयोग का गठन किस वर्ष किया गया था? तो देखिए उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था। अगला जो प्रश्न है, राज्य सूचना आयोग के सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा किस समिति की सिफारिश पर की जाती है? किसी समिति की सिफारिश पर की जाती है जिसका सदस्य नहीं होता है, यानी उस समिति का सदस्य कौन नहीं होता है? तो उच्च न्यायालय का न्यायाधीश उस समिति का जो सदस्य है वो नहीं होता है। कौन सा राज्य सूचना आयोग राजस्थान के संदर्भ में सही है? राज्य सूचना आयोग राजस्थान के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? कथन हमें यहाँ पे देखने हैं। तो देखिएगा इसके अंदर जो कथन दे रखे हैं, सांविधिक निकाय है, स्वायत्तशासी निकाय है, और इसका जो गठन है वो 18 अप्रैल 2005 को हुआ था। तो इसमें से पहला और दूसरा ही सही है, ठीक है।
देखिए जो भी आंसर मैं यहाँ पे दे रहा हूँ ऑफिशियल आंसर की के आधार पे दे रहा हूँ, मैं अपनी तरफ से यहाँ पे कोई चेंज नहीं कर रहा। ईवीएम मशीन में नोटा बटन का उपयोग पहली बार कौन सी विधानसभा चुनाव में किया गया था? ठीक है, तो वो राजस्थान की कौन सी विधानसभा चुनाव था? तो वो थी चौदहवां विधानसभा चुनाव 2013 में। 1956 में राज्य पुनर्गठन के बाद किस समिति की सिफारिश पर राजस्थान लोक सेवा आयोग को अजमेर स्थानांतरित किया गया था? अजमेर स्थानांतरित किया गया था, वो कौन सी समिति थी? सत्यनारायण राव समिति के कहने पर। सरपंच और उप सरपंच की अनुपस्थिति में ग्राम सभा की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? यदि ये दोनों अनुपस्थित हो तो ग्राम सभा द्वारा बहुमत उद्देश्य के लिए निर्वाचित व्यक्ति। अगला जो प्रश्न है वो देखिए, राज्य के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन थे? तो टीकाराम पालीवाल थे। अगला प्रश्न अगर हम देखें, कौन सा संविधान संशोधन राजस्थान में मंत्रिपरिषद के आकार को परिसीमित करता है? तो ये है इक्यानवेवां संविधान संशोधन। अगला जो प्रश्न है, पंचायती राज संस्थाओं में चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम शैक्षिक योग्यता तय करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो देखिए राजस्थान। ये 2018 की बात हो रही है, ठीक है, बाद में शायद इसे हटा दिया गया था। चलिए आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। लगभग हमने यहाँ पे काफ़ी प्रश्न कर लिए, 3 पेपर हल किए हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। इसकी जो pdf है वो आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगी। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने पहले की वीडियो नहीं देखे हैं तो वो भी ज़रूर देखिएगा, उनका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। जय हिंद।